Hello hey guys this is Nishant and welcome back to the channel. तो आज की वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं जिस पे यार बहुत ही ज़्यादा कमेंट्स हैं हमारे चैनल पे कि भैया हमें फर्स्ट ईयर में क्या हमारी स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए, किस तरीके से हमें प्रिपेयर करना चाहिए और क्या एम रहना चाहिए हमें, किस तरीके से हमें फोर्थ ईयर तक अपने कोडिंग स्किल्स पे वर्क करना है, किस तरीके से हमें बैलेंस करना है, क्योंकि आप कॉलेज में जाते हो तो यार स्कूल से कॉलेज का जो इन्वायरमेंट रहता है वो टोटली डिफरेंट रहता है। तो उसमें आपको अपनी चीज़ें यार प्रायोरिटाइज करनी होती हैं कि किस तरीके से हमें खेल कूद में आगे जाना है, किस तरीके से हमें दूसरी एक्टिविटीज़ में आगे जाना है, या किस तरीके से हमें यार परफॉर्म करना है कि कितना हम आ, कितना वेटेज हम यार पढ़ाई को दें, कितना हम extracurricular activities को दें, कितना हम कैंपस को एक्सप्लोर करें। तो ये यार वीडियो बेसिकली तीन पार्ट में होने वाला है, ठीक है। तो इस पार्ट में यार हम डिस्कस करने वाले हैं टीयर थ्री कॉलेज के स्टूडेंट्स को, उसके बाद यार हम tier one and tier two को भी डिस्कस करेंगे बाद में। तो सबसे पहले अगर हम मूव करें टीयर थ्री कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए, तो आप सभी को पता होगा कि यार आपकी जेई में उतनी अच्छी रैंक नहीं थी, ठीक है। आप एक टीयर थ्री कॉलेज में लैंड हुए हो तो कोई भी ऑफेंड मत होना, सबसे पहले तो मैं ये डिस्क्लेमर दे दूँ। तो जो भी मैं बता रहा हूँ आप सभी के भलाई के लिए बता रहा हूँ। तो आपको यार आप एक टीयर थ्री कॉलेज में लैंड हुए हो, आपके पास इतनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ नहीं आने वाली हैं, क्योंकि आपको भी पता होगा कि मार्केट सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है आईटी इंडस्ट्री का। तो टीयर थ्री कॉलेज में अगर आप आए हो तो अब आप क्या सोच रहे हो कि आपको सिर्फ डिग्री लेके निकलनी है? नहीं, आपको यार एक अच्छा इंजीनियर बन के निकलना है, आपको अपनी चीज़ें तो पहले से ही आपको टोटली फर्स्ट ईयर से ही आपको अपनी पढ़ाई स्टार्ट करनी पड़ेगी। अगर आप पूछो कि भैया किस तरीके से हम पढ़ाई स्टार्ट करें, तो वो मैं आपको बताता हूँ। तो यार बहुत ही जो हमारे सिलेबस होते हैं मोस्टली कॉलेज में चलते हैं कि सी प्रोग्रामिंग से हमें स्टार्ट करना होता है। तो बट यार मैं आपको बताऊं कि बेसिक प्रोग्रामिंग तो आप जो कर रहे हो वो करो, कॉलेज के ग्रेड्स पे बहुत ही ज़्यादा फोकस करो। टीयर थ्री कॉलेज के स्टूडेंट्स के लिए ये यार है कि कॉलेज के ग्रेड्स पे आपको बहुत ही ज़्यादा फोकस करना है। उसके बाद यार कॉलेज के ग्रेड्स के साथ साथ आप फर्स्ट ईयर से यार थोड़ी बहुत कोडिंग हो गई, उसके अलावा वेब डेवलपमेंट हो गया, एंड्रॉयड डेवलपमेंट हो गया, इन चीज़ों को आप एक्सप्लोर करो, ठीक है। फर्स्ट ईयर में जैसे आप सी लैंग्वेज सीख लेते हो या जावा सीख लेते हो या सी प्लस प्लस सीख लेते हो, कोई भी एक लैंग्वेज आप सीख लो, उसके यार कॉन्सेप्ट जो है एंड टू एंड कॉन्सेप्ट जो है उनको कंठस्थ कर लो और उसके बाद आप बेसिक कोडिंग स्टार्ट कर सकते हो। उसके बाद अगर हम सेकेंड ईयर में जाते हैं तो यार ये एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे आपको जो है इंजॉयमेंट अब उतनी ज़्यादा नहीं करनी। फर्स्ट ईयर में आप थोड़ी बहुत इंजॉयमेंट कर लो, extracurricular activities में पार्टिसिपेट करो, क्योंकि एक्सपोजर मिलता है। सेकेंड ईयर में भी यार आप कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल जीरो कर दो, लेकिन उस चीज़ को थोड़ा सा लिमिट करो। उसके बाद आपका क्या रहेगा कि आप जो है धीरे धीरे आप कोडिंग का लेवल इंक्रीज़ करोगे, उसके अलावा डेवलपमेंट आप अगर कर रहे हो तो उस चीज़ को आप थोड़ा सा हाई करोगे, ठीक है। बहुत लोगों का यार इंटरेस्ट आ जाता है डेवलपमेंट में, फिर वो कोडिंग नहीं कर पाते हैं। तो ये चीज़ आपको प्रायोरिटाइज करनी पड़ेगी कि आपको फ्रंट एंड इंजीनियर बनना है या बैक एंड बनना है। अगर आप फ्रंट एंड में ही जाना चाहते हो, आपको यार डेवलपमेंट में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ रहा है, एंड्रॉइड डेवलपमेंट हो गया, वेब डेवलपमेंट हो गया, तो आप उन चीज़ों को ही प्रायोरिटाइज करो। लेकिन यार एक भी कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज मतलब C, C plus plus, Java, Python, तो इनमें यार मैं रिकमेंड करता हूँ आजकल के टाइम पे जावा, जो कि यार बहुत ही ज़्यादा लोगों को करना चाहिए, क्योंकि सी प्लस प्लस और सी का अब टाइम जा चुका है। आपको यार जावा में अपने जो आपका प्राइमरी लैंग्वेज होना चाहिए उसको आप जावा बनाओ और उसको उस पर यार काम करना स्टार्ट करो। सेकेंड ईयर में आपके बहुत सारे जो कॉन्सेप्ट्स रहेंगे, आपके ऊप्स हो गए, उसके अलावा डेटा स्ट्रक्चर बहुत सारे कॉलेजेस में स्टार्ट हो जाता है, तो उन चीज़ों को पढ़ो। लीट कोड हो गया, हैकर अर्थ हो गया, हैकर रैंक हो गया, कोड शेफ हो गया, उन पे यार आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करो। तो धीरे धीरे आपका क्या रहेगा कि at the end of fourth year यार आप एक इस लेवल पे हो जाओगे कि अगर आपके कॉलेज में कंपनीज आ रही है, लाइट से दस लाख की आ रही है, तो आप उसको भी क्रैक कर सको। उसके अलावा ऑफ कैंपस भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ निकलती हैं, तो आप उस पर भी यार फोकस कर पाओगे। तो टीयर थ्री कॉलेज के स्टूडेंट्स को यार थोड़ा सा मतलब बैलेंस करके चलना होगा। और टू बी मोर मतलब फ्रीक्वेंटली अगर मैं आपको बताऊँ तो आपको मतलब फर्स्ट ईयर में आप थोड़ी बहुत जो मेहनत कर रहे हो कर रहे हो, सबसे ज़्यादा आप ग्रेड्स पे फोकस करो, उसके अलावा कोडिंग पे फोकस करो। इन दो चीज़ों के अलावा extracurricular पे आपको इतना ज़्यादा फोकस नहीं करना चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। उसके बाद अगर हम टीयर टू कॉलेज की बात करें तो आपको पता है कि आपका कॉलेज टीयर टू है और उसमें कंपनीज भी एक डिसेंट आ जाती है, चाहे मतलब बड़ी कंपनीज भी कुछ कुछ टीयर टू कॉलेज में आ जाती हैं। तो आपका क्या है कि यार आप फर्स्ट ईयर में अपना जो जैसा चल रहा है फ्री में, मतलब आप मज़े करो, चिल करो, सब कुछ आप कर सकते हो, एक्सप्लोर करो, extracurricular में पार्टिसिपेट करो। लेकिन साथ ही साथ यार आप सेकंड ईयर में जाते ही थोड़ी बहुत आप कोडिंग स्टार्ट कर दो, एक लैंग्वेज है उसको आप कंठस्थ कर लो, चाहे जावा हो गया, सी प्लस प्लस, पाइथन, आपके लिए भी सेम है। मैं जावा रिकमेंड करता हूँ लोगों को, पाइथन मैं इसलिए रिकमेंड नहीं करता क्योंकि आप उसमें ऊप्स के कॉन्सेप्ट उतने अच्छे तरीके से नहीं पढ़ पाते, लॉजिक कैसे बिल्ड हो रहा है वो आप नहीं कर पाओगे। तो इसीलिए मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप जावा से स्टार्ट करो, या कुछ लोग सी प्लस प्लस प्रेफर करते हैं तो आप उसको भी स्टार्ट कर सकते हो। और उसके बाद सेकेंड ईयर से भी आपको थोड़ी थोड़ी कोडिंग स्टार्ट कर देनी चाहिए, या डेवलपमेंट में ही आपको थोड़ा थोड़ा स्टार्ट कर देना चाहिए। और थर्ड ईयर में जाने के बाद यार आपको मतलब प्रिपेयर मतलब ढंग से आपको प्रिपेयर करना है ताकि कंपनीज आप क्रैक कर सको, इंटर्नशिप क्रैक कर सको। उसके बाद अगर हम टीयर वन कॉलेजेस की बात करें जिसमें आपके I I Ts, N I Ts, BITS, triple I Ts आते हैं, तो अगर हम इन कॉलेजेस की बात करें तो इन कॉलेजेस में यार आपका जो first year and second year होने वाला है बहुत ज़्यादा चिल होने वाला है, क्योंकि आप टीयर वन कॉलेज में गए हो तो ऐसा माना जाता है, कंपनी ऐसा सोचती है कि आप बाकी बच्चों से अलग हो, बाकी बच्चों से अच्छा आप परफॉर्म करोगे, तो आपके लिए यार उतना बर्डन नहीं रहता। तो आप सेकेंड ईयर से लेकिन अपनी कोडिंग स्टार्ट कर सकते हो। और कोई एक लैंग्वेज तो यार ये मैंने तीनों के लिए बता रखा है, चाहे tier one, tier two, tier three, कोई एक लैंग्वेज को आप एंड टू एंड कंठस्थ कर लो, ताकि आप कंपनी को बता पाओ कि ये जो लैंग्वेज है ये मेरे को बहुत ही अच्छी तरीके से आता है। तो कंपनी को भी ये लगेगा कि हाँ ये टीयर वन का बच्चा है तभी यार ये पढ़ाई पे ध्यान दे रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट तो यार कोडिंग है, कोडिंग आपको करनी है, या अगर आपको कोडिंग में इंटरेस्ट नहीं है, आपको डेवलपमेंट में जाना है, तो आप वो चीज़ भी आप देख सकते हो। आपके लिए यार बहुत सारे रास्ते, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा खुली हुई है। सारी बड़ी कंपनीज जो है, चाहे फैंगमुला हो गया, जो भी कंपनीज है, मैंगमुला कह लो, तो जो भी कंपनीज है आपके कॉलेज में आने वाली है। और थर्ड ईयर से ही यार आपकी इंटर्नशिप के लिए कंपनीज आ जाती है, सेकेंड ईयर से इंटर्नशिप के लिए कंपनीज आ जाती है, तो आपको उस पर भी वर्क करना है। साथ साथ ग्रेड्स भी यार इंपॉर्टेंट है इक्वली तीनों टीयर के स्टूडेंट्स के लिए, बट यार टीयर वन में थोड़ा सा रिलैक्सेशन आप ले सकते हो अपने अकॉर्डिंग, और चीज़ों को आपको प्रायोरिटाइज करना होगा, क्योंकि टीयर वन कॉलेज में जा रहे हो तो अपॉर्चुनिटीज़ आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगी। तो वो अपॉर्चुनिटीज़ जो है चाहे खेल कूद के माध्यम से हो गया, किसी भी तर, दूसरी तरीके से extracurricular के तरीके से भी, तो वो आपके लिए डिस्ट्रैक्शन भी हो सकता है। तो वो चीज़ें आपको यार प्रायोरिटाइज करने वाली हैं। बट टीयर वन कॉलेजेस की के बच्चों का प्लेसमेंट जनरली आसानी से लग जाता है, तो आपको इतनी टेंशन वाली बात नहीं है, बट स्टिल आपको पढ़ाई पे फोकस करना है। तो यही था, आई होप आपको अच्छा लगा हो और मैं डिटेल में लाने वाला हूँ नेक्स्ट वीडियो की किस तरीके से आपको प्रायोरिटाइज़ करना पड़ेगा अपनी पढ़ाई और उसके बीच में, और कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं, किस तरीके से आपको स्कोर करना है। क्योंकि आपको पता होगा कि मेरे फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में बहुत अच्छे मार्क्स थे, तो उस तरीके से तो नाइन से ऊपर ग्रेड्स, नाइन पॉइंट फाइव से ऊपर, तो मैं अपनी डिटेल भी अपनी जर्नी भी आपके साथ शेयर करूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर। आपका कोई डाउट रहे तो आप यार कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर।